तो हेलो गाइस, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं न्यू Hyundai verna 2023 गाड़ी के बारे में पूरी जानकारी देंगे, इंजन का क्या क्या ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको। लेकिन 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 दिल तोड़ देने वाली बात सामने आई कि डीजल इंजन verna का डिसकंटिन्यू कर दिया है, हमें सिर्फ पेट्रोल इंजन ही देखने को मिलेगा। तो पहले जो भी डीजल इंजन के साथ verna में अच्छी mileage निकाल पाते थे उनके लिए थोड़ा सा हार्ट ब्रोकन सिचुएशन क्रिएट हो गई यहाँ पर। लेकिन अब भी Hyundai verna का क्रेज़ ख़त्म नहीं होगा। न्यू डायनामिक लुक के साथ Hyundai verna का ये लुक जो है ये भी आपको पूरा अट्रैक्ट करेगा। तो अब Hyundai verna का पेट्रोल इंजन ही हमें देखने को मिलेगा। इंजन की बाद में बात करेंगे, पहले dimensions की बात कर लेते हैं। तो डायमेंशन हमें पैंतालीस सौ पैंतीस एम एम की लेंथ देखने को मिल जाती है और सत्रह सौ पैंसठ एम एम की विड्थ गाड़ी की देखने को मिल जाती है और चौदह सौ पिचहत्तर एम एम की गाड़ी की हाइट देखने को मिल जाती है और छब्बीस सौ सत्तर एम एम का व्हील बेस गाड़ी का हमें देखने को मिल जाता है। टायर साइज़ की बात करें तो दो सौ पाँच बटे पचपन आर सिक्सटीन सोलह इंच का व्हील साइज़ हमें गाड़ी का देखने को मिलता है। तो फ्रंट लुक में हमें L E D D R L देखने को मिलता है, पूरा कनेक्टेड डी आर एल देखने को मिलता है। Hyundai का लोगो हमें ग्रिल पे ना मिलकर बोनट पे ही देखने को मिलता है और इसमें हमें एल ई डी हेडलैम्प्स देखने को मिलते हैं और इस गाड़ी में हमें एडास का फीचर भी देखने को मिल जाता है। तो अब गाड़ी के इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें हमें turbo engine और Normal इंजन देखने को मिलता है। turbo engine में हमें ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने को मिलता है, D C T turbo engine देखने को मिलता है, जिसमें हमें 1.5 लीटर turbo GDI petrol engine देखने को मिलता है चौदह सौ बयासी सीसी का इंजन डिस्प्लेसमेंट के साथ और एक सौ सत्तावन पॉइंट सत्तावन बी एच पी पाँच हज़ार पाँच सौ आर पी एम के साथ मैक्स पावर देखने को मिलती है। turbo engine की बात कर रहा हूँ इस वक्त मैं, और इसमें हमें दो सौ तिरपन एन एम पंद्रह सौ से पैंतीस सौ आर पी एम की हमें मैक्स टॉर्क गाड़ी में देखने को मिलती है और seven speed D C T gear box automatic transmission गाड़ी में देखने को मिलता है। बात करें Normal इंजन की तो उसमें हमें देखने को मिलता है 1.5 लीटर एम पी आई इंजन और चौदह सौ सत्तानवे सी सी का इंजन डिस्प्लेसमेंट इसमें हमें देखने को मिलता है Normal इंजन में और एक सौ तेरह पॉइंट अट्ठारह बी एच पी छः हज़ार तीन सौ आर पी एम के साथ मैक्स पावर देखने को मिलती है और एक सौ तैंतालीस पॉइंट आठ बी एच पी के साथ हमें चार हज़ार पाँच सौ आर पी एम की मैक्स टॉर्क गाड़ी में देखने को मिलती है और four cylinder six speed manual transmission देखने को मिलता है गाड़ी में हमें। गाड़ी के फ्यूल टैंक की बात करें तो इसमें हमें 45 लीटर्स का फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलता है। turbo engine में हमें 20 किलोमीटर पर लीटर की एयर आई mileage देखने को मिलती है और Normal इंजन के साथ हमें 18 किलोमीटर पर लीटर की एयर आई mileage देखने को मिलती है। तो अब गाड़ी के रियर व्यू की बात करें तो इसमें हमें कनेक्टेड टेल लाइट देखने को मिलती है और एक डायनामिक लुक के साथ ये कनेक्टेड टेल लाइट अट्रैक्ट आपको करेगी ही करेगी, क्योंकि Hyundai verna लवर आज भी verna से इतना ही प्यार करते हैं जितना पुराने मॉडल से करते हैं, उतना इससे भी ज़रूर करेंगे, मैं ये होप करता हूँ। सस्पेंशन की बात करें तो turbo engine में जो हमें सस्पेंशन देखने को मिलता है MacPherson strut with coil spring front suspension देखने को मिलता है और कपल टोर्जन बीम एक्सल हमें रियर सस्पेंशन देखने को मिलता है। और इसमें हमें फ्रंट में भी और रियर में भी डिस्क ब्रेक देखने को मिलते हैं और Normal engine के साथ भी हमें यही सस्पेंशन देखने को मिलता है, लेकिन Normal engine के साथ हमें फ्रंट में डिस्क ब्रेक देखने को मिलते हैं और रियर में हमें ड्रम ब्रेक देखने को मिलते हैं। ऑन रोड price की बात करें तो हमें जो टॉप मॉडल मिलता है turbo engine के साथ 20 लाख के अप्रोक्स देखने को मिलता है उसका price रेट, और जो हमें petrol engine देखने को मिलता है उसका price रेट 14 से 17 लाख के अप्रोक्स देखने को मिलता है। और ये टर्न इंडिकेटर हमें लाइट के नीचे देखने को मिलता है। यहाँ पे हमें verna लिखा हुआ नज़र आता है और ये है कुछ rear view connected tail light Hyundai verna का। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। अगर कोई क्वेरी हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, हम आपकी क्वेरी का जवाब ज़रूर देंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय मेरे दोस्त।